Numerology में जो लोग किसी भी महीने की 3, 12, 21 या 30 तारीख को पैदा होते हैं उन्हें number 3 के लोग माना जाता है। इनका गवर्निंग प्लैनेट होता है Jupiter, जो विजडम, ग्रोथ, ऑप्टिमिज्म और लीडरशिप का प्रतीक होता है। तो आज के video में जानेंगे number 3 के लोगों की कैरेक्टरिस्टिक्स, इनको किन चीजों से सावधान रहना चाहिए, इनकी career options और 5 स्पेशल affirmations जो स्पेशली number 3 के लोगों के लिए डिजाइंड हैं ताकि ये लोग अपने जीवन में सक्सेसफुल हो सके। शुरू करने से पहले आप सब लोगों का बहुत बहुत thank you जो आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं, मेरे वीडियोस को लाइक कर रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले बहुत शुभ मुहूर्त है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जैसे ही मैं नए वीडियोस अपलोड करूं ये video आप तक जल्दी से पहुंच जाए और आप उनको यूज करके अपनी सारी विशेस को पूरा कर सकें। कर लिया सब्सक्राइब? अब चलते हैं आगे। तो number 3 के लोग बहुत एम्बिशियस होते हैं, बहुत क्रिएटिव होते हैं और नेचुरल लीडर्स होते हैं क्योंकि उनका प्लैनेट है Jupiter. ये लोग अक्सर लोगों को इंस्पायर करते हैं और उन्हें गाइड करते हैं, जिसके कारण ये लोगों के बीच में एक अपनी अलग स्ट्रॉन्ग पहचान बनाते हैं। तो इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानते हैं हम। number 3 के लोग बॉर्न लीडर्स होते हैं। इन्हें अपने आसपास के लोगों को गाइड और इन्फ्लुएंस करना आता है। ये अपनी थॉट्स को, अपने विचारों को, अपने आइडियाज को कॉन्फिडेंटली एक्सप्रेस कर पाते हैं। ये लोग बहुत ऑप्टिमिस्टिक भी होते हैं और नेगेटिव सिचुएशंस में पॉजिटिव एस्पेक्ट देखते हैं। ये हमेशा पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ना चाहते हैं। इनका पॉजिटिव एटीट्यूड दूसरों के लिए भी इंस्पिरेशनल हो जाता है। number 3 के लोग जो हैं इनमें क्रिएटिव एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, चाहे वो राइटिंग में हो, पेंटिंग में हो, एक्टिंग में हो, किसी भी क्रिएटिव फील्ड में ये अपने आइडियाज को बहुत अच्छी तरह से एक्सप्रेस कर पाते हैं। ये उनकी नेचुरल एबिलिटी होती है। number 3 के लोग बहुत सोशल और फ्रेंडली भी होते हैं। इन लोगों को सोशल इंटरैक्शंस पसंद है। ये लोग अक्सर दोस्तों और परिवार के बीच में बहुत पॉपुलर होते हैं क्योंकि इनका फ्रेंडली नेचर, इनका चार्मिंग पर्सनालिटी दूसरों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। तो आप देखेंगे कि number 3 के लोगों के बहुत सारे दोस्त होंगे। वो, अम, जैसे कहते हैं ना कि तुम किसी पार्टी में जाओ और उस पार्टी की जान बन जाओ, तो ये ऐसे लोग होते हैं। पर ये सिर्फ मस्त मौला नहीं होते, इन लोगों को अपने गोल्स को लेकर बहुत सीरियस होना आता है। इन्हें अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करने का डिजायर हमेशा रहता है और इसके लिए मेहनत भी करते हैं। इनका फोकस अक्सर अपने करियर, अपने करियर गोल्स पे भी होता है। और क्योंकि number 3 के लोग लीडरशिप क्वालिटीज लिए हुए होते हैं, क्रिएटिविटी हाई होती है उनकी, और उनको बहुत सारे दोस्त, कम्युनिटी, सोसाइटी में नेविगेट करना आता है, इसलिए इन लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत अच्छी होती है। ये अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए जाने जाते हैं। इनको अपने विचारों को एक्सप्रेस करना, कॉन्फिडेंटली एक्सप्रेस करना आता है और ये कॉन्फिडेंट स्पीकर्स होते हैं। तो इतनी सारी खूबियां हैं अगर number 3 वालों में, तो थोड़ी सी कमजोरियां तो होंगी ना, उनकी बात करते हैं हम। कभी-कभी इनका जो कॉन्फिडेंस है उसको लेके ये ओवर कॉन्फिडेंट बन जाते हैं, तो इम्पल्सिव हो जाते हैं, केयरलेस डिसीजंस ले लेते हैं। उन चीजों के लिए इनको ध्यान रखना चाहिए। ये लोग अक्सर जल्दी रिजल्ट चाहते हैं और इनमें पेशेंस जो है वो कई बार काफी कम हो जाती है। अगर कुछ काम है जो इनकी स्पीड के हिसाब से नहीं हो रहे तो ये फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। और क्योंकि इनका सोसाइटी पे दबदबा है, क्योंकि ये लीडरशिप क्वालिटीज है इनके अंदर, चार्मिंग है, तो कभी-कभी ये लोग अपनी बात जो है वो दूसरों पे थोपने की कोशिश करते हैं, क्योंकि डोमिनेटिंग नेचर हो जाता है ना, फिर थोड़े से कंट्रोलिंग हो जाते हैं। तो इस बात का भी इनको ध्यान रखना चाहिए। इनके पास बहुत सारे क्रिएटिव आइडियाज होते हैं, तो जब इतने क्रिएटिव आइडियाज आ रहे हैं तो फोकस रखने की बहुत जरूरत है। तो कई बार क्या होता है, इनका फोकस जो है वो स्कैटर हो जाता है। एक टाइम पे ये बहुत सारी चीजों को स्टार्ट कर लेते हैं और फिर डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और फिर खत्म नहीं कर पाते। तो इसलिए स्कैटर्ड फोकस जो है उसको उनको थोड़ा चैनलाइज करने की भी जरूरत है। तो ये थी थोड़ी सी चीजें जो number 3 वालों लोगों को अब ध्यान रखनी चाहिए। अब बात करते हैं इनकी करियर ऑप्शंस की। तो अब लीडरशिप क्वालिटीज है तो नेचुरली लीडरशिप रोल्स इनके लिए बहुत अच्छे होंगे। इनकी नेचुरल लीडरशिप क्वालिटीज के कारण ये लोग मैनेजर, डायरेक्टर, सीईओ या किसी एग्जीक्यूटिव लेवल की पोजीशन में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं। तो अगर आप number 3 हैं और आप सोच रहे हैं कि मैं डायरेक्टर बन पाऊंगी कि नहीं या मैं सीईओ बन पाऊंगी कि नहीं, बहुत चांसेस हैं कि अग-, अगर आप अपना फोकस रखें, अगर आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स पे वर्क करते रहें, क्रिएटिविटी को यूज करते रहें, तो आप डेफिनेटली उस लेवल पर पहुंच पाएंगे। और क्योंकि इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत स्ट्रांग होती हैं, ये दूसरों को इंस्पायर भी बहुत करते हैं, पब्लिक स्पीकर्स बन सकते हैं, टीचर्स बन सकते हैं, एजुकेटर्स बन सकते हैं। बहुत सारे इंस्पायरिंग मोटिवेशनल स्पीकर्स number 3 के लोग होते हैं। और अब बात करते हैं सेल्स एंड मार्केटिंग की। सेल्स एंड मार्केटिंग में भी number 3 के लोग बहुत अच्छे रहते हैं, क्योंकि इनके पास कन्विंसिंग एबिलिटी होती है, परसुएसिव पावर्स होती है, जो सेल्स और मार्केटिंग फील्ड में इन्हें काफी आगे ले जा सकती हैं। ये दूसरे लोगों को अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज पे इजीली कन्विंस कर लेते हैं, क्योंकि क्रिएटिविटी है, कम्युनिकेशन स्किल्स भी हैं और उसके बाद लीडरशिप क्वालिटीज भी हैं इनके अंदर।
एंटरप्रेन्योरशिप इन लोगों के लिए बहुत अच्छा फील्ड है। स्टार्टअप आइडियाज इनके पास कॉन्स्टेंटली आते रहते हैं क्योंकि ये क्रिएटिव हैं। इन लोगों में ना अपने आइडिया को रियलिटी में बदलने का एक बहुत जुनून होता है और इस जुनून को जब आप क्रिएटिविटी के साथ मिला देते हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ मिला देते हैं, लीडरशिप क्वालिटीज के साथ मिला देते हैं, तो बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है एंटरप्रेन्योरशिप के लिए। तो अगर आप number 3 हैं, स्टार्टअप शुरू करने की सोच रहे हैं, जरूर जरूर स्टार्ट कीजिए क्योंकि आप उसमें सक्सेसफुल होंगे। बस फोकस रखिए अपना और लोगों की बातें सुनिए, डोमिनेट करने की कोशिश मत कीजिए उनको। अगर आप ये करेंगे तो आप जरूर एंटरप्रेन्योरशिप में सक्सेसफुल होंगे। और अब बात करते हैं number 3 वाले लोगों के लिए, उनकी affirmations के लिए। याद रखिए ये कोई जेनरिक affirmations नहीं है, ये स्पेसिफिकली डिजाइंड है number 3 वाले लोगों के लिए, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उनके career options और उनकी कमजोरियों को ध्यान में रखते हुए। तो ये 5 affirmations हैं। I am focused on my end goals. I use my creative powers for growth opportunities. I am an inclusive leader. I have the power to make my dreams come true. I focus on my happiness and health. तो देखा आपने number 3 के लोगों में लीडरशिप, क्रिएटिविटी और एम्बिशन का अनोखा कॉम्बिनेशन होता है। ये लोग अपनी नेचुरल एबिलिटीज के थ्रू अपनी लाइफ में बहुत आगे जाते हैं। अगर ये अपने फोकस को थोड़ा सा और सेंटर्ड रखें और ओवर कॉन्फिडेंस से बचें तो ये लोग अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में बहुत सक्सेस पाएंगे। इन affirmations को यूज करके ये अपनी लाइफ के हर एरिया में बैलेंस और हार्मनी ला सकते हैं। ये था आज का video. मैं यूनिवर्स से प्रार्थना करती हूँ कि वो आपके सारे एंडेवर्स में आपको बहुत सारा सक्सेस दे, आपकी सारी इच्छाएं पूरी हों। अगले हफ्ते मैं आऊंगी number 4 वाले लोगों के लिए, नंबर 4 वाले लोगों के लिए, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उनकी career options, उनकी affirmations और किन चीजों का उनको ध्यान रखना चाहिए, ये सारी इंफॉर्मेशन लेके आपके साथ। अगर आपने लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए और ये video शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, ताकि वो लोग भी इस इंफॉर्मेशन का फायदा उठा सके। तब तक के लिए अरिगातो अबंडेंस।